Laptop के प्रोसेसर और डेस्कटॉप के प्रोसेसर में काफ़ी डिफरेंस होता है। जो मेन डिफरेंस होता है कि laptop के प्रोसेसर के लिए कूलिंग के लिए हेडरूम काफ़ी कम होता है और डेस्कटॉप के प्रोसेसर के लिए कूलिंग के लिए हेडरूम ज़्यादा होता है। डेस्कटॉप बड़ा साइज में होता है, स्पेस ज़्यादा होता है, तो आप मल्टीपल फैंस लगा सकते हैं, लिक्विड कूलिंग का व्यवस्था कर सकते हैं। लेकिन laptop के पास दो, आप ज़्यादा से ज़्यादा दो फैन जो हैं वही हो सकते हैं, किसी किसी laptop में तो एक ही फ़ैन है। तो फ़ैन क्यों ज़रूरत है और कूलिंग सिस्टम क्यों ज़रूरत है? दोस्तों बता दूं कि जब आप परफॉर्मेंस बूस्ट कराते हो laptop से या अपने डेस्कटॉप से, तो उस केस में क्या होता है कि ओवरक्लॉकिंग के टाइम में सीपीयू काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है और जो laptop के प्रोसेसर होते हैं एक टाइम के बाद थ्रोटल करने लगते हैं। बहुत ज़्यादा आप प्रोसेसिंग हाई कराते हो तब तो थ्रोटल करता है, तो थ्रोटलिंग के टाइम में मतलब कि परफॉर्मेंस ऐसा बूस्ट होता है, उसके बाद जब थ्रोटलिंग की पोजीशन आती है तो परफॉर्मेंस ऐसा डाउन हो जाता है। डाउन इसलिए होता है कि बहुत ज़्यादा ओवर हीटिंग की वजह से आपका सीपीयू जो laptop का वो ख़राब ना हो जाए, उसके वजह से होता है थ्रोटलिंग डाउन होता है, आपका जो परफॉर्मेंस होता है। लेकिन डेस्कटॉप के प्रोसेसर में ऐसा नहीं होता है, लेकिन कंडीशन अप्लाई है। अगर मान लो सिर्फ आपने स्टॉक कूलर लगाया है, स्टॉक फैन लगाया है, तब हो सकता है कि जिस तरीके का मैंने आपको परफॉर्मेंस बताया laptop के प्रोसेसर के साथ, वैसे ही प्रोसेसर परफॉर्म कर सकता है डेस्कटॉप वाला। अगर एक ही फ़ैन लगाया है तो एक टाइम उसका परफॉर्मेंस बूस्ट होता है, उसके बाद से फिर डाउन हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है कूलिंग सिस्टम का, क्योंकि कूलिंग सिस्टम बेहतर होगा तो आपका परफॉर्मेंस बूस्ट होगा। क्योंकि जब डेस्कटॉप के प्रोसेसर पे आप ओवरक्लॉकिंग करते हो, आप हाई परफॉर्मेंस बूस्ट कराते हो, तो ओवरक्लॉकिंग होता है और एक पोजीशन में पहुंचते हैं जब लगता है सीपीयू को कि टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई हो गई, तो फिर वो परफॉर्मेंस डाउन करता है। लेकिन अगर आपने मल्टीपल फैंस लगा दिया है, अच्छा एनफ कूलिंग सिस्टम लगाया हुआ है डेस्कटॉप के प्रोसेसर में, परफॉर्मेंस उसका हाई रहता है और थ्रोटलिंग की इशू कम आती है। वहीं पे बता दूं कि जो laptop के प्रोसेसर होते हैं बेसिकली आपको कम हैवी टास्क करने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन आजकल मार्केट में ऐसे प्रोसेसर अवेलेबल हैं laptop के लिए जो कि अच्छा खासा हैवी टास्क करते हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ कि अगर आपके पास आई फाइव प्रोसेसर है, आई सेवन प्रोसेसर है, दोनों में है, laptop में है और डेस्कटॉप में है, तो जो डेस्कटॉप वाला आई सेवन वाला प्रोसेसर होगा अच्छा परफॉर्मेंस देता है। गीक बेंच स्कोर से ऐसा पता चला है कि जो डेस्कटॉप का परफॉर्मेंस का गीक बेंच स्कोर होता है ज़्यादा होता है laptop वाले प्रोसेसर से। laptop का प्रोसेसर बेसिकली बना होता है लो पावर कंजम्पशन के लिए, लेकिन डेस्कटॉप का प्रोसेसर को उसको उससे मतलब नहीं है कि लो पावर कंज्यूम करना है। आप जो भी टास्क कराओगे उसको टास्क परफॉर्मेंस से मतलब आपका जो टास्क है वो अच्छे से परफॉर्म हो उस पर ध्यान देता है, लो पावर कंजम्पशन पर ध्यान नहीं देता है। तो आप जनरली laptop यूज करोगे तो आपका जो पावर कंजम्पशन कम होगा और डेस्कटॉप यूज करोगे तो पावर कंजम्पशन ज़्यादा होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप गेमिंग करते हो या सॉफ्टवेयर एडिटिंग करते हो या थ्री डी रेंडरिंग वर्क से काम रिलेटेड काम है, तो अगर आप डेस्कटॉप का यूज करोगे तो आपकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी बूस्ट होगी, आपका सॉफ्टवेयर हैंग करने का इशू कम आएगा। सेम सॉफ्टवेयर है वो सेम टाइप के परफॉर्मेंस में डेस्कटॉप में कम हैंग करता है, laptop में ज़्यादा हैंग करता है। सपोज करो कि आपके पास आई फाइव प्रोसेसर है और आप थ्री डी आर्किटेक्चर डिजाइन कर रहे हो, तो जो आपका प्रोसेसर है laptop वाला हो सकता है कि टाइम के बाद से हैंग करने लगे, लेकिन जो डेस्कटॉप का प्रोसेसर हैंग नहीं करेगा, बशर्ते कि आपके सिस्टम में एनफ कूलिंग हेडरूम होना चाहिए। तो कूलिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है प्रोसेसर्स के लिए। दोस्तों laptop और डेस्कटॉप के प्रोसेसर सेम होते हुए भी प्रोडक्टिविटी, परफॉर्मेंस एंड प्राइस में डिफरेंस आ जाता है। आपने देखा होगा कि सेम पचास हज़ार के रेंज में जो डेस्कटॉप आप बिल्ड करते हो उस वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। वहीं पे अगर आप पचास हज़ार का laptop परचेज करते हो तो उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती है। मैं डेस्कटॉप बोल रहा हूँ इंक्लूडिंग मॉनिटर को। अगर आप पचास हज़ार का सेटअप तैयार करते हो और laptop पचास हज़ार का लेते हो तो जो डेस्कटॉप का परफॉर्मेंस है वो अच्छा होगा। तो दोस्तों मैं बता दूं कि आप सोच समझ के जो भी परचेज होगा, इन्वेस्टमेंट होगा करना। अगर आपको ज़्यादा ट्रैवल नहीं करना है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप डेस्कटॉप सेटअप करें। अगर आपको ट्रैवलिंग करना है, बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हो, आप एक जगह डेस्कटॉप का सेटअप रख के काम नहीं कर सकते, तो ऑब्वियस है आपको laptop पे जाना चाहिए। लेकिन laptop का भी जो कॉन्फ़िगरेशन है आपको हाई रखना पड़ेगा। तो दोस्तों यही था, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। And thanks for watching this and have a nice day.